वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से हरियाणा civil services यानी HCS का prelims एग्जाम 2023 वाला 11 फरवरी 2024 को प्रस्तावित है। एग्जाम कैलेंडर आ चुका है, नोटिस आ चुकी है HCS के द्वारा ऑफिशियल। तो 80 दिवस आपके पास करीब बच रहे हैं। 80 दिवस में किस प्रकार समय की तैयारी करके आप अपना prelims निकाल सकते हैं, इसके बारे में वीडियो है। ये हमारा एक ग्रुप का स्ट्रेटजी वीडियो है, पेड ग्रुप हमारा HCS का शुरू हुआ है 19 नवंबर 2023 से आपका ग्रुप ये शुरू हुआ है। 11 फरवरी 2024 तक ये ग्रुप चलेगा। 80 दिवस में स्टडी MATERIAL और हमारा प्रैक्टिस रिसोर्सेज आप फॉलो करके अभी भी prelims का कट ऑफ निकालने की स्थिति में आ सकते हैं। पूरा स्ट्रेटजी वीडियो ध्यान से देखिएगा, जो लोग ग्रुप में आ चुके हैं पूरा इसको देखिएगा, समझिएगा। इसमें पेपर के pattern के ट्रेंड के बारे में, हमारे स्टडी MATERIAL के बारे में बताया गया है किस प्रकार आप बेस्ट यूज़ करके अपना ऑप्टिमम समय दे करके बचे हुए दिवस में prelims में अपना स्थान कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं, इसके बारे में पूरा वीडियो है। जो लोग हमारे ग्रुप में आ चुके हैं, जो लोग फुल पेड ग्रुप में हैं, उनको दो ग्रुप में जोड़ा गया होगा। आपको सबसे पहले क्या करना है, स्ट्रेटजी वीडियो देखना है। जो वीडियो चल रहा है इसको पूरा शुरू से आखिर तक देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ना समझ में आए तो फिर से देखिएगा। बहुत ज़रूरी इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पर बताई गई हैं। पेड ग्रुप में स्टडी MATERIAL कैसे देखने वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। जो लोग फुल पेड ग्रुप में हैं उनको डिस्कशन ग्रुप भी मिला होगा, यानी डाउट क्लियरेंस का ग्रुप मिला होगा, वहाँ पर आप डाउट वगैरह भी पूछ सकते हैं अपने। जो लोग केवल स्टडी MATERIAL वाले ग्रुप में उनको स्टडी MATERIAL मिला होगा और पेड ग्रुप में उनको जोड़ा जाएगा। जो लोग ओनली हरियाणा के स्टडी MATERIAL के ग्रुप में हैं तो आपको हरियाणा का स्टडी MATERIAL उसमें मिलता रहेगा। सबसे पहले हम पाठ्यक्रम के बारे में बात कर लेते हैं। HCS का syllabus क्या है, हरियाणा civil services का जो मतलब पहले मैं थोड़ा सा ब्रीफ दे देता हूँ। इसमें कोई भी भर सकता है, इसमें कोई स्टेट स्पेसिफिक उनकी डिमांड नहीं है कि वहाँ के रोजगार कार्यालय में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए या फिर केवल हरियाणा के रेजिडेंट्स को ही यहाँ पे प्राथमिकता मिलती है, ऐसा नहीं है। ठीक है, इसमें सभी लोग पार्टिसिपेट करते हैं, अदर हिंदी बेल्ट के भी। तो हिंदी बेल्ट के जैसे बाकी एग्जाम हो रहे हैं वैसा ही होता है इसमें। ये syllabus है, इसमें नॉर्मल जीएस का syllabus है, कुछ स्पेशलाइज्ड पॉइंट इसमें नहीं है। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वगैरह जैसे एमपीपीसीएस में होते हैं, ऐसा इसमें नहीं है। ठीक है, तो जनरल साइंस इसमें आएगी, current affairs आता है, history of India national movement आता है, इंडियन और वर्ल्ड ज्योग्राफी आता है, Indian culture, Indian polity, Indian economy आता है। इसी में ट्रेड कॉमर्स भी आप शामिल कर सकते हैं और जनरल मेंटल एबिलिटी आता है, हरियाणा का इकोनॉमी आता है, Haryana people economy, social economic, cultural, education and language of Haryana, ये सब आता है। उसके बाद question on general science will cover general appreciation and understanding of science including matters of everyday observation experience as expected of a well educated person who has not made a special study of any particular scientific discipline. ऐसा करके लिखा हुआ है, लेकिन ये तो छलावा है, ये आप भी जानते हैं अगर आप एग्जाम देते रहते हैं। वेल एजुकेटेड पर्सन जो है ये नहीं बता सकता है कि जूस्पोर्स जो है और जूस्पोरेंजिया क्या होते हैं, कोनिडिया क्या होते हैं, जेम्यूल्स क्या होते हैं, ये पूरा जो है जूलॉजी फर्स्ट ईयर में पढ़ाया जाता है। तो ये तो खैर एक वैसा कहने सुनने की बातें हैं कि वेल एजुकेटेड पर्सन को पता होगा। इसमें आपको कई सारी स्पेशलाइज चीज़ों भी तैयार करनी पड़ती है, स्पेशलाइज चीज़ों को पढ़ना पड़ेगा, तैयार भी करना पड़ेगा, लेकिन कोई अलग से नहीं तैयार करना पड़ेगा। अगर आप हमारे ग्रुप में आ गए, जितना यहाँ पे दिया जाएगा उतना भी अगर आप तैयार कर लेंगे बचे हुए दिवस में, तो आप जो है कट ऑफ के बहुत नज़दीक पहुँच सकते हैं और बहुत ध्यान दे लिया आपने तो निश्चित तौर पर क्लियर भी कर सकते हैं।
तो इस तरीके का syllabus है। syllabus तो एक दो पैराग्राफ में इन्होंने निपटा दिया है, लेकिन पेपर बहुत लेंदी छप के आता है। छियालीस पेजेस का पेपर आया था इस साल और बीते एक दो तीन वर्षों में one of the toughest paper हम लोग इसको कह सकते हैं। छियालीस पेजेस का पेपर छपा था आपका, स्टेट पीसेस के लिहाज से एक टफ पेपर हम लोग कह सकते हैं। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये घबराने के लिए या फिर बरगलाने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि सीरियसली आपको स्टडी करना है अस्सी दिवस, तभी आप जो है कट ऑफ निकाल सकेंगे। जो स्टडी MATERIAL दिया जाएगा वो एस के द्वारा दिया जाएगा आपको, आपके पेड स्टडी MATERIAL वाले ग्रुप में। क्विज वगैरह हम कराएंगे जिस हिसाब से कराना जरूरी है। टेस्ट सीरीज में उस तरीके के क्वेश्चंस डाले जाएंगे जिससे आपका टेम्परामेंट डेवलप हो और जिससे आपको पता चले किस तरीके से टेस्ट को अटैम्प्ट, मतलब किस, किस तरीके से पेपर को अटैम्प्ट करना है जब रियल पेपर आपके सामने होगा, लेंदी पेपर। तो सब कुछ यहाँ से आपको सपोर्ट पूरा मिलेगा, लेकिन आपको सीरियस बने रहना है, इसके लिए डिलीजेंट बने रहना है, ठीक है, अवेयर बने रहना है कि थोड़ा सा कठिन सवाल पूछा जाएगा और कठिन स्तर का आप एग्जाम देने जा रहे हैं, इसकी अवेयरनेस बनी रहे, इस वजह से मैं सब चीज़ें आपको शुरू में ही बता दे रहा हूँ। और साथ ही साथ ये भी कि कट ऑफ भी हमको क्लियर करना है। कट ऑफ ये 2021 वाला अगर हम देखें, पेपर थोड़ा सा मॉडरेट टाइप आया था, डिफिकल्ट लेवल नहीं आया था जिस तरीके से 22 का था। तो 2021 के पेपर में मॉडरेट पेपर में गया था 68.50 ये जनरल कैंडिडेट का कट ऑफ गया था, अलग अलग कैटेगरीज में ऐसे कम कम भी गया था, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कट ऑफ क्लियर करना होता है हरियाणा का। 2022 में केवल रिजल्ट आया था, कट ऑफ नहीं आया था जहाँ तक मेरी जानकारी है। ऑफिशियल पीडीएफ में सिर्फ रोल नंबर लिख के आए थे जिनको मेंस देने का अवसर मिला था, और फाइनल रिजल्ट भी आ चुका है 2022 का, उसमें भी कट ऑफ वगैरह नहीं बताया गया है। तो कट ऑफ का हमको 2021 तक की जानकारी है, इसमें इस तरीके कट ऑफ गया था। तो कट ऑफ आपको टारगेट कितना करना है, अराउंड 70% कट ऑफ को टारगेट करना है, और बाकी सारी चीज़ें तो पेपर के हिसाब से डिपेंड करती हैं, लेकिन आपको टारगेट करना है करीब सौ में से सत्तर सवाल सही करने का, ठीक है। कैसे अप्रोच करेंगे इसको मैं सब आपको बताने वाला हूँ एक एक करके। तो इस तरीके से कट ऑफ अलग अलग कैटेगरीज का गया था, आप इसमें देख सकते हैं। किसी भी बड़े अभीष्ट के लिए जब हम निकलते हैं, हमारा कुछ गोल होता है, कुछ एस्पिरेशंस होती हैं, तो उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग जरूरी होती है। प्रॉपर प्लानिंग बनाने के लिए हमको समझना पड़ता है क्या चीज़ें हमारे सामने गिवन है। अस्सी दिवस का समय बाकी है, सबसे पहले तो ध्यान रखना है, बहुत अच्छे तरीके से कान खोल के सुन लीजिए। अस्सी दिवस यहाँ पर आपके करीब बाकी है, जो कि तीन महीने से भी कम का समय है। अभी तक आपने जितनी पढ़ाई की अच्छी बात है, नहीं पढ़ाई की उससे नहीं फ़र्क पड़ेगा। अस्सी दिवस में आप कैसे खुद को जो है अडेप्ट करते हैं अपनी सिचुएशन के हिसाब से, किस तरीके से आप फोकस करना चाहते हैं इस एग्जाम के प्रति, कितना सीरियस है, ये इन अस्सी दिवस में आपको दिखाना पड़ेगा अपने एफर्ट्स के थ्रू। आपको अपनी कमियां भी सुधारनी है इसमें, और पोर्शंस जो पूरे हैं जीएस के वो रिवाइज भी करना है, जितना पोर्शन syllabus का है उसको रिवाइज भी करना है। जो वीक पोर्शन है आपके, जिसकी वजह से कदाचित आप नहीं निकाल पाए होंगे दो हज़ार बाईस का prelims वाला, उसको सही भी करना है, ओवरऑल सब्जेक्ट का रिवीजन भी करना है। तो दोनों काम इसमें करने हैं। और बिल्कुल शुरुआत से किसी चीज़ की तैयारी अब नहीं की जा सकती है, लेकिन जितना स्टडी MATERIAL एस सी एस ने दिया है आपको पेड स्टडी MATERIAL वाले ग्रुप में, उतना कर सकते हैं, इतना तो भरोसा रखिए। सब चीज़ें कैलकुलेटेड वे में दी गई, इसीलिए बहुत लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस की पीडीएफ इस बार दी गई है, सब कुछ देख समझ के, जिससे आप इसको कवर कर सकें। छः घंटे डेली आपको देने पड़ेंगे कम से कम, और प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी इसमें। तो छः घंटे कम से कम यहाँ पर देने हैं, इसको आप सात तक ले जा पाएँ, साढ़े सात तक ले जा पाएँ तो ये बहुत अच्छी बात रहेगी, लेकिन छः घंटे तो कम से कम आपको देने पड़ेंगे। अदरवाइज जिस, जिस तरीके से Haryana PCS पेपर बना रहा है, बहुत मुश्किल होने वाली है जो लोग इससे कम समय देंगे।
HCS का पेपर prelims वाला सौ क्वेश्चंस का होता है, हंड्रेड क्वेश्चंस का, और ये बहुत लेंदी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं ज़्यादातर। बहुत एक दो ही ऐसे क्वेश्चंस मैंने देखे दो हज़ार बाईस वाले पेपर में जो वन लाइनर टाइप के रहे हों। अदरवाइज मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं, मैचिंग वाले आ रहे हैं, भी मैं पेपर दिखाऊंगा आपको तो दिखेगा आपको खुद ही। डबल स्टेटमेंट वाले बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे, क्रोनोलॉजी में लगाने वाले क्वेश्चंस आए, लॉजिकल क्वेश्चंस आए, ठीक है, और कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आए जिनको आसानी से एलिमिनेट भी किया जा सकता था, कुछ क्वेश्चन को एलिमिनेट नहीं कर सकते थे आप, आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए थी तो एलिमिनेट कर सकते थे कुछ क्वेश्चन को, कुछ को नहीं भी कर सकते थे। इन्फॉर्मेशन इंटेंसिव क्वेश्चन यहाँ पे आए थे कई सारे, तो आपको पेपर के लिए तैयार रहना पड़ेगा। आप मॉडरेट डिफिकल्ट पेपर के लिए ही तैयार रखिए खुद को तैयारी के दौरान। अगर पेपर ईजी आता है तो आपको ज़्यादा अटैम्प्ट करना पड़ेगा। तो डिफिकल्ट मॉडरेट लेवल पेपर के लिए और लेंदी पेपर के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा, क्योंकि लगातार दो बार से ऐसा पेपर आ रहा है। जो 2021 का कैंसल्ड हुआ था पेपर, मतलब पहले तो आया वो मॉडरेट लेवल का था, फिर पेपर जो है दोबारा जो आया था कैंसिल होने के बाद 2021 वाला जो 2022 में हुआ था वो मॉडरेट लेवल का पेपर आया था, ठीक है। और ये जो 2022 वाला पेपर आया जो मई में हुआ है, ये बहुत डिफिकल्ट लेवल का पेपर था। जो इस साल मई में पेपर हुआ 2023 वाला, ये काफ़ी डिफिकल्ट लेवल का पेपर था। तो हम मान के चल सकते हैं कि एक लेंदी पेपर ही आपको देखने को मिलेगा। अगर आप पहले से ही ये मन बना लेंगे तो तैयार तैयारी करने के दौरान आपको कन्फ्यूजन्स नहीं रहेगी, ठीक है। सरल चीज़ें पढ़नी ज़रूर हैं, लेकिन वो कठिन तरीके से प्रेजेंट की जाएगी आपके सामने क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। सिंपल डेफिनेशंस को भी वो कहीं ना कहीं ट्विस्ट करके पूछने का प्रयास करेंगे। और आपको पता है सेवेंटी परसेंट के अराउंड हमको टारगेट लेकर के चल रहा है। बाकी अगर पेपर बहुत डिफिकल्ट होता है तो इसको हम थोड़ा सा नीचे भी लाएंगे। ये सब स्ट्रेटजी आपको उसी दिन देखनी पड़ेगी पेपर अटेम्प्ट करते समय। सारे सब्जेक्ट जरूरी हैं, ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है। जब आप सत्तर परसेंट टारगेट करते हैं एग्जाम में और एग्जाम जो है मॉडरेट टू डिफिकल्ट साइड रहेगा तो सारे सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है। किसी भी एक सब्जेक्ट को आपने छोड़ा तो आपके चांस बहुत कम हो जाते हैं। आप ऐसा कर ही नहीं सकते हैं कि मैं हिस्ट्री को इग्नोर कर दूं, कि हरियाणा की जीके को इग्नोर कर दूं, कि ज्योग्राफी को इग्नोर कर दूं, कि साइंस टेक को इग्नोर कर दूं, कि इन्वायरमेंट ना पढ़ूं अगर समय नहीं है। ऐसा नहीं कर सकते आप। सबको आपको बराबर बराबर यहाँ पर टाइम तो देना पड़ेगा, बराबर नहीं तो एटलीस्ट उतना जितना जरूरी उतना टाइम देना पड़ेगा। प्रायोरिटी के हिसाब से सेट करेंगे, जैसे हिस्ट्री ज्योग्राफी बहुत मेजर पोर्शन होते हैं, हरियाणा में पॉलिटी होता है, तो इनको तो तैयार करना ही करना है। जो एसेसरी टॉपिक्स हैं, आर्ट कल्चर है, एग्रीकल्चर है, इसको भी आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो छोटे टॉपिक्स होते हैं उनसे सरल क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। कई सारे ऑप्शंस आप एलिमिनेट भी कर सकते हैं इसके बारे में। आप टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करते समय सीखेंगे, पेड क्विज लगाते समय सीखेंगे। अगर आपके पास उतनी रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है जितनी होनी चाहिए, जैसे मान लीजिए कोई स्कीम है आयुष्मान भारत के बारे में आपको उतनी चीज़ें पता है जो एक कॉमन मैन को या फिर एक स्टूडेंट को पता होती हैं, तब आप जो है चार पांच स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन भी उसमें सही कर सकते हैं। स्वामित्व के बारे में अगर आप इतना जानते हैं कि किस बारे में है, कौन किसको बेनिफिट मिलने वाला है, किस मिनिस्ट्री की है, तो इससे भी आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। पीएम विश्वकर्मा स्कीम हो गया, जो मतलब जो टॉपिक्स चर्चा में, चंद्रयान हो गया, उसके बारे में आप इतना इन्फॉर्मेशन जानते हैं जितना ज़रूरी है, ठीक है, जितना न्यूज़पेपर्स में आता रहता है उतने से भी आप ऑप्शन सेलिब्रेट कर सकते हैं। कई सारे कई सारे नहीं भी कर सकते हैं, उसमें आपको फिर पूरी नॉलेज चाहिए होगी।
कुछ क्वेश्चंस बहुत आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट भी रहेंगे, करीब जो है सात आठ क्वेश्चंस ऐसे हो सकते हैं जो बहुत ही आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो, यानी कि अगर आप उनको वो कॉन्टेक्स्ट जो है कभी आपको उसका सामना हुआ है अपने रियल लाइफ में तभी आप कर सकते हैं, अदरवाइज आपको छोड़ना पड़ेगा। तो कुछ क्वेश्चंस जो है वो छोड़ने भी पड़ सकते हैं। तो तैयारी हमको रखनी है पूरा कट ऑफ क्लियर करने की, क्योंकि ये जो prelims के मार्क्स हैं किसी भी तरीके से मेंस की मेरिट में नहीं जुड़ने वाले हैं। आपका क्वालिफाइंग नेचर का पेपर होता है HCS में, तो मेरिट में ये prelims के मार्क्स नहीं जुड़ेंगे। आपको कट ऑफ क्लियर करने पर इसमें फोकस करना है, तो कुछ क्वेश्चन छोड़ने भी पड़ सकते हैं, लेकिन आपको वही मैं बता रहा हूँ कि मॉडरेट डिफिकल्ट लेवल के पेपर की तैयारी करते हुए चल रहा है और मैक्सिमम अटेम्प्ट करने की तैयारी भी करते हुए चल रहा है। अब एक बात से मैं आश्वस्त कर दूं कि study for civil services का जो स्टडी MATERIAL है एटलीस्ट इतना तो आप कर सकते हैं और किया जा सकता है। पास्ट में भी कई लोगों ने किया है और अपना कट ऑफ क्लियर किया है। ठीक है, प्रैक्टिस रिसोर्सेज जो हम देंगे यानी कि पेड क्विज और टेस्ट सीरीज और साथ ही साथ जो स्टडी MATERIAL आपको मिल चुका है और जो current affairs आगे अपडेट होता रहेगा, तो इसको आप पढ़िए। जो भी पीडीएफ दी हुई है, गवर्नमेंट स्कीम की जो पीडीएफ दी है, कमिटीज़ की पीडीएफ दी है, इकोनॉमी का आपको फैक्चुअल पीडीएफ दी गई है, current affairs मंथली दिया गया है पूरा कंपाइल करके जहाँ से जहाँ तक वो आपको तैयार करना है। हरियाणा स्पेसिफिक जो बजट इकोनॉमिक सर्वे वगैरह या फिर जो भी वहाँ की चीज़ें हैं, स्टैटिक से लेकर करंट और बाकी सारी चीज़ें, वो भी दे दिया गया है ग्रुप में। अब आप ये नहीं सोचिएगा कि 2022 वाले पेपर में हरियाणा से कम आया या फिर 2021 का जो री एग्जाम हुआ था उससे बहुत कम हरियाणा पूछा गया तो हम उसको नहीं तैयार करेंगे, ऐसा नहीं करना है। मैंने इसीलिए कहा कि सारे सब्जेक्ट और सारे टॉपिक जरूरी हैं जो syllabus में लिखे हुए हैं। आउट ऑफ syllabus कुछ नहीं पढ़ना है आपको, आउट ऑफ syllabus भी एक आधा क्वेश्चन हो सकता है, लेकिन आप पूरा syllabus को फॉलो करके जाएंगे तो कट ऑफ निकाल सकते हैं, भले ही कुछ क्वेश्चन को आपको छोड़ना पड़ जाए, दरकिनार करना पड़ जाए। Overall study for civil services ने जो दिया है, जिस हिसाब से प्रैक्टिस कराई जाएगी आपको पेड क्विज में, टेस्ट सीरीज में, जिस हिसाब से स्टडी MATERIAL दिया गया है, हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का, पॉलिटी का, सब्जेक्ट वाइज एनवायरनमेंट का, एटलीस्ट उतना तैयार करने पर आप फोकस करिए, क्योंकि सारी चीज़ें आप नहीं पढ़ी जा सकती हैं अस्सी दिवस में। अब जैसे ये वाला पेपर है आपका, ये जी एस वन का पेपर है, बाईस इक्कीस मई दो हज़ार तेईस को ये हुआ था। ठीक है, HCS का ये prelims पेपर है, HCS 2023 इस पर लिखा हुआ है, लेकिन HCS 2022 का पेपर है, हुआ 2023 में था, ध्यान रखिए। तो इस तरीके से इसमें क्वेश्चन आए थे। तो हर क्वेश्चन में आप देख सकते हैं मल्टीपल स्टेटमेंट है ज़्यादातर में, कोई क्वेश्चन बहुत ऐसा नहीं है कि वन लाइन टाइप दे दिया। तो टफ क्वेश्चन हैं इसमें, लेंदी क्वेश्चन हैं और मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन हैं, असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस भी हैं कि क्या सही व्याख्या करता है कि नहीं करता है। The decline of Mauryan empire started after Ashoka. Ashoka followed the policy of Dhamma Vijay and disbanded his army. तो क्या धम्म विजय और आर्मी को डिसबैंड करना ही अशोका के मौर्य एम्पायर के पतन का कारण था, ये आपको पता लगाना है। इसके बाद लकुलीश पाशुपत संप्रदाय पर कौन सा मुद्रा, कौन सी चीज़ें प्रकाश डालती हैं, चार पांच तरीके के ऑप्शन है इसमें आपको देखना है। विजयनगर साम्राज्य से क्वेश्चन है तो वो भी क्वेश्चन बुक्स एंड ऑथर से, तो चार बुक्स चार ऑथर, लिस्ट वन लिस्ट टू करके है। फिर इसमें बात है फॉरेन ट्रैवलर्स, तो उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स थे ये पूछा है, सिर्फ ये नहीं पूछा कि किसके शासनकाल में आए थे। तो थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन इंटेंसिव तैयारी की यहाँ पे आवश्यकता होती है। आपको इन सब के बारे में थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए कि ये मतलब कब आए थे, क्यों आए थे, किसके शासनकाल में आए थे और कितनी बार आए, मतलब कुल मिला के इन्फॉर्मेशन सभी के बारे में ज़रूरी होगी। सिर्फ इतना ध्यान रखना काफ़ी नहीं है कि ये किसके शासनकाल में आए थे या फिर आ, किस ईयर में आए थे। ऐसा हो सकता है कि अब लिस्ट वन लिस्ट टू में यहाँ पे जैसे फॉरेन ट्रैवलर से तो यहाँ पे अब कंट्री भी हो सकता है।
या फिर इसमें हो सकता है कि किसके शासनकाल में आए थे, ये भी हो सकता है। तो ऐसे लिस्ट जो बदलेगी उसकी तैयारी करना है। सब कुछ स्टडी MATERIAL में खैर दिया है, कुछ भी अलग से आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, खुद खुद से कुछ नहीं सर्च करना पड़ेगा, सब जो रिलेवेंट है वो दिया गया है नोट्स में। जैसे ये सहायक संधि के बारे में पूछा लॉर्ड वेलेस्ली की, तो इसमें क्या उनसा कथन यहाँ पर आपको बताना है कि सही है, मतलब कि जिसने सहायक संधि की थी अंग्रेजों के साथ तो उसमें उन्होंने क्या नियम वगैरह माने थे। तो जैसे इसमें असहमति होने पर सहयोगी कभी भी संधि से अलग हो सकता था। आप थोड़ा सा इसमें लॉजिक से एलिमिनेट कर सकते हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता, अंग्रेजों ने कभी भी जो है कह सकते हैं इक्वलिटी पर टर्म इक्वल इक्वल टर्म्स पर संधि कभी किया ही नहीं, हमेशा उन्हीं की चलती थी, कोई भी एली खुद से अलग नहीं हो सकता था। तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। तो इस तरीके से कई ऑप्शन एलिमिनेट भी हो सकते थे। बाकी मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चन इसी तरीके से इसी तरीके से थे, चाहे वो पॉवर्टी से एसोसिएटेड हो, चाहे इंडियन नेशनल मूवमेंट के क्वेश्चंस हो, चाहे साइंस के क्वेश्चंस हो, कोई भी ऐसा नहीं था कि आपको एक पहचानना। Which of the following exam following is not an example of phaneritic texture. तो फेनरिटिक टेक्सचर किसमें नहीं होता ये बताना था। अब टाइबर रिवर के बारे में, तो टाइबर रिवर के बारे में एक नहीं तीन इन्फॉर्मेशन पर आधारित सवाल है। रॉक सिस्टम में तो रॉक में भी धारवाड़ के बारे में पूछा है, आर्किन के बारे में पूछा है, इस तरीके से। अभी कोल फील्ड को जो है आपको साउथ से नॉर्थ की तरफ लगाना है, साउथ टू नॉर्थ डायरेक्शन लगाना है। आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए था कि किस किस स्टेट में पड़ते हैं, जैसे सिंगरेनी कहाँ पड़ेगा, सिंगरौली कहाँ पड़ेगा। आपको कुछ आइडियाज़ यहाँ पे होने चाहिए थे कि भाई नेवेली जो है ये आपका लिग्नाइट कोल के लिए तमिलनाडु में फेमस है, छत्तीसगढ़ में झिलमिली है तो गिरिडीह जो है वो झारखंड में है। इस तरीके से तो आइडिया आपको होना चाहिए। सब इन्फॉर्मेशन स्टडी MATERIAL में गिवन है, अब इसका यूज़ करके आप इसमें क्रम से लगा सकते हैं। तीन या दो भी पता होते तो आप इसमें कर सकते थे आसानी से। डलहौजी में, डलहौजी का जो ये आपका सिद्धांत है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, पतन के सिद्धांत या फिर व्यक्तिगत का सिद्धांत, तो इसमें आपको पूरा पता होना चाहिए था क्या लॉजिक है इसका, उत्तराधिकारी कैसे नियुक्त करती थी ब्रिटिश गवर्नमेंट और कब जो है इलैप्स हो जाता था right to rule by the adopted ruler, ये सब पूरा पता होना चाहिए था। मतलब थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन से नहीं काम बनेगी, कोई भी इन्फॉर्मेशन पूछी तो उसके आपको गहराई तक चीज़ें पता होनी चाहिए थी। अर्थ क्रस्ट में किस एलिमेंट का परसेंटेज कितना कितना है इस हिसाब से क्रम से लगाने को आया था, ठीक है। कई बार आपको लगे क्वेश्चन बहुत बड़ा है, लेकिन वो क्वेश्चन जो पूछा जाता है उससे संबंधित कई सारी चीज़ें प्रीवियस ईयर में आ चुकी होती हैं, आपको ध्यान से पढ़ना होता है कई बार। और जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने food and agricultural minister Chidambaram Subramaniam ने लॉन्च किया था green revolution with the help of जेंटा, ये जो मतलब एम एस स्वामीनाथन थे, father of green revolution in India, इनकी सहायता से शुरू किया था, ये तो सही है। लेकिन जो सेकंड इसमें दिया हुआ है कि ड्वार्फ बीज धान की जो हाई यील्डिंग वैरायटीज आई थी H H Y V, Lerma Roja और ये सोनारा, ये कहाँ से आई थी? जापान से आई थी, ये यहाँ पे लिखा है। जबकि ये कहाँ से आई थी? ये आई थी मेक्सिको से। तो इस तरीके से सेकंड वाला रॉन्ग हो जाता है।
तो कई सारी डेफिनेशंस हम लोग पढ़ते हैं, बायोटिक रिसोर्सेज हो गया, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हो गया, रिन्यूएबल रिसोर्सेज हो गया, सभी को पुट कर दिया, एक क्वेश्चन बना दिया। तो इस तरीके के कई क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो कहने का आशय है कि कई बार बहुत सिंपल सी इन्फॉर्मेशन आप एक लाइन की पढ़ेंगे, लेकिन उस, उस एक लाइन से क्वेश्चन नहीं आता है या नहीं बनाएगा HCS। ऐसी ही तीन चार या पांच इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करके एक क्वेश्चन जो है HCS बनाने की कोशिश करता है। हम ये नहीं कह सकते हैं सारे ही क्वेश्चन टफ हैं, कुछ क्वेश्चन ईजी को भी हैं जो आप हमेशा पढ़ते रहते हैं जनरली, आप PYQ में आ चुके हैं कई बार, उसी PYQ को मर्ज करके क्वेश्चन ये सब बनाए जाते रहते हैं। जैसे जो विभिन्न प्रकार की स्टेटमेंट्स पूछी गई हैं, ये अलग अलग सेपरेटली अपने अपने स्टेट PCS में कहीं ना कहीं क्वेश्चंस के रूप में पूछी जा चुकी हैं, तो इन्हीं को आपको तैयार करना है। अभी शेड्यूल्स जो हैं ये जो है किससे किससे एसोसिएटेड है, ये क्वेश्चन है। कुछ इजी क्वेश्चंस भी हैं, ऐसा नहीं है। अगर हम देखें किस सब्जेक्ट से क्या क्या आता है, कितना कितना वेटेज रहता है, तो अगर हम इन तीन को देखें, 2019 वाला 2014 वाला इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि अब pattern बदल चुका है, ट्रेंड बदल चुका है। इतने पेपर्स को अगर हम थोड़ा सा एनालाइज करें, इसमें तीन पेपर हैं। 2021 वाला एक पेपर है जो कि कैंसिल हुआ था, ठीक है। उसके बाद जो ये पेपर हुआ था री एग्जाम, ये टफ लेवल का एग्जाम था, तो इसमें 21 क्वेश्चन हिस्ट्री से आए थे, इसमें एंशिएंट मेडिवल मॉडर्न सभी हिस्ट्री शामिल है। ये 2022 में मई में पेपर हुआ था, मतलब 2022 का पेपर 2023 मई में हुआ था, इसमें 20 सवाल आए थे हिस्ट्री के। देन इसके बाद साइंस, जनरल साइंस और साइंस टेक्नोलॉजी से 20 सवाल इसमें, 10 सवाल इसमें। तो आप देख रहे हैं ये फ्लक्चुएट होता रहता है। ऐसा हो सकता है इस बार जो है 15 सवाल आ जाएँ, ऐसा ये भी हो सकता है कि हिस्ट्री में 15 ही सवाल रह जाएँ, ज्योग्राफी में बहुत सवाल बढ़ जाएँ। जैसे ज्योग्राफी में 15 सवाल पूछे गए, इसमें 13 सवाल पूछे गए, हो सकता है अब 23 सवाल भी आ सकते हैं। तो कुछ ऐसा भरोसा नहीं मानिएगा, ये एक प्रायोरिटी डिसाइड करने के लिए होता है। जैसे जिस सब्जेक्ट से ज़्यादा आते हैं, जैसे हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया और करंट अफेयर हो गया, इन पर हमको ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे करंट अफेयर के इस साल केवल छः प्रश्न आए थे, लेकिन लेकिन हम ये नहीं मान सकते कि इसका वेटेज कम है, इसमें पंद्रह सोलह तक भी आ सकते हैं, ये मान के चलिए। पॉलिटी से अठारह सवाल आ गए, लेकिन पिछली बार कितने आए थे? आठ सवाल ही आए थे। उससे पिछली बार कितने आए? उन्नीस सवाल आए थे। तो इस तरीके से चीज़ें वेरी करती हैं। हरियाणा से पिछली बार कुछ नहीं पूछा गया, तीन सवाल, इसमें भी तीन सवाल, इसमें क्या पूछा? दस सवाल। एग्रीकल्चर जीके से तीन प्रश्न इसमें, आर्ट कल्चर से पाँच, पिछली बार छः आए थे। इकोनॉमी से सात प्रश्न इस बार आए, पिछली बार तीन ही आए थे। फिर इन्वायरमेंट से दो प्रश्न इसमें आए, पिछली बार चार आए थे। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा आपको देखने को मिलेगा कि मेजर सब्जेक्ट कौन से हैं, माइनर सब्जेक्ट कौन से हैं। मेजर सब्जेक्ट है आपका पॉलिटी है, हिस्ट्री है, आपका करंट अफेयर है और ज्योग्राफी है। इनको बहुत अच्छे से आपको तैयार करना है। बाकी कुछ छोटे टॉपिक्स हैं, इकोनॉमी भी मान सकते हैं, ये ज़रूरी है। फिर आपको छोटे टॉपिक्स हैं, आर्ट कल्चर हो गया, इन्वायरमेंट हो गया और एग्रीकल्चर हो गया, इसको थोड़ा थोड़ा ध्यान देना है। इसकी पीडीएफ भी इस वजह से छोटी है। बाकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी और करंट अफेयर, ये मेजर सब्जेक्ट है, इनको बहुत अच्छे तरीके से एटलीस्ट जितना हमने स्टडी MATERIAL दिया है आपको ग्रुप में उतना तैयार कर लीजिए और उतने से ही कट ऑफ निकाला जा सकता है। रिलीजियसली अगर आपने सब कुछ फॉलो कर लिया और जिस हिसाब से बताया जा रहा है वैसा फॉलो कर लिया और हमारे प्रैक्टिस रिसोर्सेज से आपने लगातार प्रैक्टिस कर ली तो। अब थोड़ा सा स्ट्रैटेजी के बारे में बात कर लेते हैं। अस्सी दिवस जो आपको बचे हैं उसमें आप डेली कैसे अपने टाइम को यूटिलाइज करेंगे। टाइम ध्यान रखिएगा, ये छः से सात घंटे आपको देने ही देने हैं, अदरवाइज आप कवर नहीं कर पाएंगे। syllabus बड़ा है, syllabus की डिमांड भी बड़ी है।
कम से कम तीन सब्जेक्ट डेली का शेड्यूल बनाइए आप, पाँच घंटे, साढ़े पाँच घंटे स्टडी का। जितना हमने दिया है पीडीएफ फॉर्म में उतना ही पढ़िए। यहाँ पर किसी बुक को इंट्रोड्यूस करने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज आपकी स्ट्रेटजी हैम्पर ही होगी, कोई उससे लाभ नहीं मिलेगा। बुक्स अब नहीं पढ़ सकते हैं आप अस्सी दिवस में, एक दो बुक भले ही कंप्लीट कर लें, पूरा syllabus नहीं कर पाएंगे बुक से, इस वजह से जितना नोट्स में दिया हुआ है वही उसी को पढ़िए, ठीक है। जितना आपको current affairs में हमने नोट्स दिया है उसको पढ़िए आप। Science technology plus general science की जितनी पीडीएफ में हमने आपको कंटेंट दे दिया है वो पढ़िए आप। साइंस टेक भी इंपॉर्टेंट पोर्शन है, मैंने शायद इसको काउंट नहीं किया था। साइंस टेक भी एक इंपॉर्टेंट पोर्शन है, इसमें जितना नोट्स में दिया वो उतना सफिशिएंट है। इसमें हमने दोनों चीज़ें कवर कर ली हैं, बेसिक साइंस भी कवर कर ली है, जनरल साइंस जिसको कहते हैं, और साइंस टेक को भी कवर कर लिया है, जो current affairs से लिंक होकर के सवाल बनते हैं। तो दोनों को ही हमने क्लियर कर, कवर कर लिया है। हमारे नोट्स पर आप अप्लाई कर सकते हैं और टेस्ट सीरीज में जो इनोवेटिव टाइप के क्वेश्चन बनते हैं जनरल साइंस और साइंस टेक्नोलॉजी मिला करके, वैसे सवाल आपसे पूछे जाएंगे जो आपको पेपर के लिए तैयार करेंगे। तो तीन सब्जेक्ट डेली का आपको शेड्यूल बनाना चाहिए जिससे आपकी अच्छी कवरेज हो सके। कवरेज शब्द यहाँ पर लिखा है मैंने, कवरेज शब्द बहुत जरूरी है, यानी कि हर चीज़ आप आंखों के सामने जरूर गुजार लें जिससे आप ऑप्शंस को एटलीस्ट एलिमिनेट करने की कोशिश कर सकें। सारी चीज़ें आपकी पढ़ी हुई नहीं चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं कि जो भी आप पढ़ेंगे सब आपको रटना, रट लेना या फिर रट्टा मारना है। रट्टा नहीं मारा जा सकता इतनी चीज़ों का, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, ना ही एग्जाम की डिमांड है। मेमोराइज करना एग्जाम की डिमांड नहीं है। कहीं पर भी नोटिफिकेशन आएगा, syllabus आएगा, ऑफिशियल exam date आएगी, कहीं पर लिखा नहीं रहेगा कि आपको इन सब चीज़ों को क्रैम करना है या फिर इन सब चीज़ों को आपको मेमोराइज करना है। आपको पूरे syllabus की तैयारी करनी है, आपको कवरेज पर फोकस करना है, क्योंकि कहीं से कुछ भी पूछ, पूछ सकता है HCS, लेकिन सारी चीज़ें आप याद नहीं कर पाएंगे। लेकिन इतना आप तैयार कर ले जाएंगे अस्सी दिवस जो बचे हुए हैं, लगातार प्रैक्टिस करके, रिवीजन करके, कि जो ऑप्शंस हैं उसमें पहचान सकें और ऑप्शन को एलिमिनेट करने की कोशिश कर सकें। तो आपको मेमोराइज नहीं करना है फैक्ट्स को, ना आप कर पाएंगे। आपको कवरेज पर फोकस करना है, रिवीजन पर फोकस करना है। कवरेज कैसी होगी, आपको स्टडी करके रिवाइज करना है, स्टडी भी करना है, रिवाइज भी करना है और प्रैक्टिस करना है। इन्हीं सब के समन्वय से आप इतना तैयार कर लेंगे कि कट ऑफ जो है क्लियर करने की स्थिति में आ जाएंगे अगले अस्सी दिवस के भीतर ही। हिंदी बेल्ट के जितने भी स्टेट पीसीएस हैं, HCS को मिला करके एक ट्रेंड इसमें देखने को मिल रहा है कि सरल चीज़ को भी कठिन तरीके से प्रेजेंट करके पूछा जाता है। जैसे ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन जो है, हमने बहुत बार इसको एनसीईआरटी में पढ़ रखा है और अच्छे तरीके से पता भी होता है कि अच्छा इसमें क्या एलिमेंट होते हैं, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन जो है होगा कैसे। लेकिन इसको देखिए कंफ्यूज करने के लिए किस तरीके से क्वेश्चन रहा है। Human capital formation as a concept to better as is a better explained in terms of process which enables. तो ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन क्या करने से होता है या क्या होता है, इसको यहाँ पे समझाना है। Individuals of a country to accumulate more capital, क्या कैपिटल रखने से होता है? नहीं। टू इंक्रीज द नॉलेज, ये सही है लेकिन partially. Increase the skill level, ये भी सही है लेकिन पार्शली। इसके बाद increase the knowledge, skill level and capacity of a person of the country, ये यहाँ पे बेस्ट इसको डिफाइन कर रहा है ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन को। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है, ओनली फोर हो जाएगा। क्योंकि ओनली फोर इसलिए होगा क्योंकि सारी चीज़ें इसी में लिखी हुई हैं। वैसे तो टू थ्री फोर हो जाता, लेकिन ओनली फोर इसलिए होगा क्योंकि फोर्थ ऑप्शन में ही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो ये सब चीज़ें कैसे आएगी, ये सब टेम्परामेंट जो है ऑप्शन को समझने का डेवलप होगा प्रैक्टिस से। इसी वजह से हम पेड क्विज में आपको कराएंगे क्वेश्चन और टेस्ट सीरीज में कराएंगे, जिससे आपका टेम्परामेंट यहाँ पे डेवलप हो, किस तरीके से चीज़ों को समझते हैं, जो आपने पढ़ा है उससे सही ऑप्शन तक कैसे पहुँचते हैं।
जैसे ये है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है तो मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं, इसमें आपको बचाना पड़ता है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो ये अलग अलग चीज़ें हो सकती हैं। अब जैसे ये सारे तो एक ही डोमेन से एसोसिएटेड क्वेश्चन हैं कि मिनरल वाले चैप्टर से हैं, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ये स्टेटमेंट किसी और चैप्टर से हो, ये किसी और चैप्टर से हो, ये किसी और से, ये किसी और से। तो इस तरीके से तैयारी हमको फोकस करना है, कवरेज पे फोकस करना है। जितना आपका कवरेज ज़्यादा होगा उतने ही आपको अब सही ऑप्शन तक पहुंचने के चांसेस बढ़ जाएंगे आपके। ठीक है, सारी चीज़ें आप याद नहीं कर सकते हैं। जैसे कॉलेजियम के बारे में पूछा है, कॉलेजियम के बारे में चार स्टेटमेंट है। किसी को भी लगेगा कि बहुत लेंदी टाइप का क्वेश्चन है, कठिन क्वेश्चन है, लेकिन अगर हम इसमें देखें तो अगर आपको दो इंपॉर्टेंट चीज़ें पता हो कॉलेजियम के बारे में, जो कि जो भी न्यूज़ कोई सुन रहा होगा तो उसको पता होगा कि सरकार कॉलेजियम का विरोध कर रही है लगातार, क्योंकि ये संविधान में मेंशन नहीं है। बार बार हमारे कानून मंत्री तर्क देते हैं कि parliament by law has not made any law about collegium, और ये संविधान में भी मेंशन नहीं है, जबकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये लॉ द्वारा प्रमलगेट किया गया है कॉलेजियम सिस्टम पार्लियामेंट द्वारा, जबकि ये गलत है। ठीक है, और कॉलेजियम में कितने मेंबर होते हैं? पाँच मेंबर बॉडी होती है। हेड कौन करते हैं? सीजेआई करते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको पता हो तो हमारा ये क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाएगा। तो सारे आ, आपको ऑप्शन कई बार पता होने की ज़रूरत नहीं होती है एग्जाम में। जो चीज़ें आपको पता होती हैं, जो पता होनी चाहिए किसी भी इवेंट के बारे में, किसी भी कॉन्सेप्ट के बारे में, जो बेसिक आधारभूत जानकारी पता होने से भी सवाल सही हो जाता है कई बार। अब पॉवर्टी एस्टिमेशन जो है, इसके बारे में अगर आपको बताओ कि हमारा हमारे भारत में जो पॉवर्टी एस्टिमेशन जितना भी होता है वो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बेसिस पर होता है, ना कि इनकम लेवल्स पे। क्यों इनकम लेवल्स पे नहीं होता है? क्योंकि कोई ऐसा मैकेनिज्म भारत में उपलब्ध नहीं है कि सेल्फ एम्प्लॉयड पीपल और डेली वेज लेबरर्स की सैलरी को कैलकुलेट कर सके। सीजनल फैक्टर्स भी होते हैं, फ्लक्चुएशंस होती हैं इसमें, तो ये भी सही है। ये सब दोनों कॉन्सेप्ट हमने अलग अलग पढ़े हुए हैं, लेकिन इसमें पूछ रहा है कि क्या ये दोनों सही हैं और एक दोनों से रिलेटेड हैं कि नहीं। तो ये सही भी है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है वन का, तो इस वजह से हमारा आंसर बी हो जाएगा इसमें। ये ओडिशा पीसीएस में इस साल पूछा गया था। तो जो कॉन्सेप्ट आप पढ़ चुके हैं, पढ़ते रहते हैं, उसी को पूछा जाता है, लेकिन बहुत उसको टिपिकल करके पूछा जाता है, आपको टेस्ट किया जाता है आपकी नॉलेज को। ठीक है, कि आपने सिर्फ जो किताब में लिखी हुई बात पढ़ भी ली है, पढ़ ली है या फिर उसको समझने का भी प्रयास किया है। तो पूरी स्ट्रैटेजी के साथ मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आपको जो दिया गया है study for civil services द्वारा आपके स्टडी MATERIAL वाले ग्रुप में, वो आपको पढ़ना है। फोकस रखना है यहाँ पर रिवीजन पर, मल्टीपल टाइम्स रिवीजन पर और प्रैक्टिस पर। आप सारी चीज़ें याद नहीं कर सकते, ना ही एग्जाम की डिमांड है, ये याद रखिए। ये याद रखिए हमेशा कि सारी चीज़ें याद नहीं रखना है। ठीक है, हो गई ना इतनी। खैर जो भी है, आपको एस सी एस कंटेंट पर रिलाई करना है, जो भी चीज़ें ज़रूरी हैं। साल भर जितने भी टॉपिक्स न्यूज़ में रहे हैं, चंद्रयान जैसे हो गया, इससे कुछ भी पूछ लिया जाए। ठीक है, न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग हो गई, उससे कुछ भी पूछ लें। जो मेजर मेजर इवेंट्स जो मेरे दिमाग में आ रहे हैं, मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, सब कुछ वैसे कवर किया गया है। पार्लियामेंट बिल्डिंग हो गई, सेंगोल हो गया, मेजर बिल्स जो आए हैं, मेजर एक्ट्स जो पारित किए गए हैं, सब हमने यहाँ पे स्टडी MATERIAL में कवर करा दिया है आपको। वाटर बॉडी सेंसस जो हुआ था, वो टाइगर रिपोर्ट भी, यूएनएफपीए की रिपोर्ट भी। ये सब वो टॉपिक्स हैं जो मेरे दिमाग में आते जा रहे हैं, मैं यहाँ पे बोलता जा रहा हूँ। सब कुछ जो ज़रूरी है साल भर का करंट अफेयर वो करा दिया गया है। हरियाणा का करंट अफेयर अभी आपको शायद अप्रैल मंथ तक मिला है, इसके बाद का आपको दिसंबर एंड तक मिल जाएगा। बहुत छोटा छोटा है, उसको आप तैयार कर लीजिए, अभी अप्रैल तक का तैयार कर लीजिए, दिसंबर दिसंबर एंड में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तभी भी आप इंफॉर्मेशन इंटेंसिव स्टडी करें जैसे prelims में होता है, तो हमेशा ही इन सब जो चीज़ें हैं इसको ध्यान रखते हुए पढ़िए, क्योंकि इन्हीं से एग्जाम में सवाल बनते हैं। आप कोई भी कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, फैक्ट पढ़ रहे हैं, इवेंट पढ़ रहे हैं हिस्ट्री का, करंट इवेंट के बारे में पढ़ रहे हैं, तो उसमें व्हाट, विच पर ध्यान दीजिए, व्हेन पर ध्यान दीजिए, कोई गवर्नमेंट स्कीम आई तो कब आई, किस बारे में है या फिर क्या है, क्या उसका नाम है, आ, किसने लॉन्च किया, यहाँ पे हु भी हो सकता है एक सवाल, किसने लॉन्च किया, वाई एक सवाल हो सकता है, क्यों लॉन्च किया यानी किसके बेनिफिट के लिए लॉन्च किया, और हाउ किसी जो है कॉन्सेप्ट में किसी फिनोमिना में हो सकता है। तो इस तरीके से आपको टेम्परामेंट बनाना है स्टडी करने का। नोट मेकिंग के बारे में कई लोग पूछते हैं, तो नोट मेकिंग जो है वो ऐसा ही करिए जो इन सारी चीज़ों का आंसर दे दे आपको, ठीक है। इन सारी चीज़ों का आंसर अगर आप किसी कॉन्सेप्ट के बारे में शॉर्ट में ब्रीफ कर सकते हैं तो यही होता है नोट मेकिंग मेरे हिसाब से, सबसे आइडियल वे यही है। अगर आपको लगता है कि जो इन्फॉर्मेशन हमारे पीडीएफ में लिखी हुई है वो इन सब चीज़ों को बहुत शॉर्ट में आंसर कर रही है ऑलरेडी, तो आपको अपना एफर्ट देने की ज़रूरत नहीं है, आप मल्टीपल टाइम्स रिवीजन पे फोकस कर सकते हैं, आप नोट मेकिंग छोड़ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि ये सब जो चीज़ें मैंने बताई ये आपको नोट्स में ऑलरेडी बहुत ब्रीफ में लिखी हुई मिल रही हैं तो आप इसको छोड़ दीजिए। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा एक्सपैंड करके लिखा है तो आप इसको ब्रीफ में लिख लीजिए। तो चीज़ों को अगर आप समराइज़ कर सकते हैं तो ही आप नोट बनाइए, अदरवाइज़ अपना बर्डन फालतू मत बढ़ाइए, मल्टीपल टाइम्स रिवीजन पे फोकस करिए। बाकी किसी के डाउट हैं तो आपको डिस्कशन ग्रुप से जोड़ा गया होगा, फुल पेड ग्रुप मेंबर्स को डिस्कशन ग्रुप से जोड़ा गया होगा, आप वहाँ पर एडमिन पैनल से अपने डाउट पूछ सकते हैं। एच सी एस के पी वाई क्यू के बारे में आपको कोई डाउट है, syllabus के बारे में कोई डाउट है, एच सी एस के हमारे कंटेंट के बारे में कोई डाउट है, कोई फैक्ट नहीं समझ में आ रहा है आपको, कोई डेफिनेशन नहीं समझ में आ रही है, कोई कॉन्सेप्ट, कोई फिनोमिनन नहीं समझ में आ रहा है, तो आप वहाँ पर पूछ सकते हैं, एडमिन आपको तुरंत वहाँ पर रिप्लाई करेंगे, ठीक है। आपका कोई कंटेंट से एसोसिएटेड डाउट है तो एडमिन वहाँ पर रिप्लाई करेंगे। जिन लोगों ने डिस्कशन ग्रुप नहीं लिया है, ओनली स्टडी MATERIAL वाला ग्रुप है या फिर ओनली टेस्ट सीरीज वाला ग्रुप है, ओनली हरियाणा वाला ग्रुप है, तो आप इस नंबर पर अपनी क्वेरी भेज सकते हैं। लेकिन यहाँ पर शर्त यही है कि केवल टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से आप अपनी क्वेरी भेजिएगा और यहाँ पर आपका रिप्लाई विद इन ट्वेंटी फोर आवर किया जाएगा। ये वाला जो ग्रुप है इसमें कोई टाइम लिमिट नहीं होती है, इसमें हम तुरंत तुरंत आपको रिप्लाई करते हैं। और वैसे भी हरियाणा का डिस्कशन ग्रुप में अभी कम मेंबर्स हैं तो आपको within five minute ten minute reply आपका मिल जाएगा। कोई भी आप यहाँ पे डाउट अपने पूछ सकते हैं, कॉन्सेप्ट से एसोसिएटेड, फैक्ट से एसोसिएटेड, सब्जेक्ट से एसोसिएटेड कोई डाउट पूछ सकते हैं, करंट से एसोसिएटेड कोई भी डाउट आपका होगा विद इन सिक्स आवर्स यहाँ पर सॉल्व किया जाता है। मैक्सिमम टाइम लिमिट सिक्स आवर्स की, लेकिन अगर आप दिन के समय में वर्किंग आवर्स में पूछेंगे तुरंत तुरंत आपको एडमिन पैनल से जवाब आपका मिलेगा। अब आप वीडियो नंबर टू देख सकते हैं, उसमें बेसिक चीज़ें बता दी गई हैं, टेलीग्राम कैसे ऑपरेट करते हैं, कैसे आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे प्रिंट कर सकते हैं, ये सब चीज़ें वीडियो नंबर टू में बताई गई हैं। वीडियो नंबर टू अब आप देख सकते हैं।